Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज शुरू करेंगे exercise 12.2 से question number one. Find the area of a sector of a circle with radius 6 centimetre if angle of the sector is 60 degree. कोई सर्कल है, सर्कल के सेक्टर का एरिया आपको निकालना है और सेक्टर का जो एंगल दे रखा है यहाँ पे वो 60 डिग्री है और इसका रेडियस दे रखा है सर्कल का 6 सेंटीमीटर। तो आपने अगर इंट्रोडक्शन वीडियो देखी हो तो आपको पता होगा कि सेक्टर हम किसको बोलते हैं। जब दो रेडियस ऐसे ज्वाइन कर देते हैं तो जो बीच का जो पोर्शन बनता है ना, इसे हम सेक्टर बोलते हैं, और जो यहाँ पे एंगल बनता है इसे हम थीटा के नाम से जानते हैं। जब अपना फॉर्मूला लिखते हैं ये रेडियस होता है। तो सेक्टर का फॉर्मूला होता है एरिया ऑफ सेक्टर। अब क्योंकि जो सेक्टर होता है एक सर्कल का ही तो पार्ट होता है, तो फॉर्मूला इसमें जो एरिया है वो एरिया का ही फॉर्मूला लगता है, बस यहाँ पे थीटा अपॉन 360 लग जाता है। Area of sector is equal to theta upon 360 into pi r square. तो थीटा यहाँ पे कितना है, 60 डिग्री है, तो 60 डिग्री रखेंगे, 360 डिग्री इंटू 22 अपॉन सेवन और रेडियस है 6 सेंटीमीटर, 6 इंटू 6। सॉल्व करते हैं, ये 60 360 पूरा कट गया, 61 ज़ार और 66 ज़ार 360। यहाँ 6 है, 6 पूरा कट गया, ऊपर सिर्फ 22 और 6 बचता है। 22 को 6 से मल्टीप्लाई करके आया 132 और नीचे बचा 7। अब ये आपका आंसर है, यहीं आपको नहीं छोड़ना। अगर ऊपर बड़ा नंबर आता है तो हमेशा इसको डिवाइड करके आप मिक्स फ्रैक्शन में ज़रूर करें। तो 132 को 7 से डिवाइड करेंगे, सेवन वन ज़ार सेवन टू ज़ार फोर्टीन, तो सेवन वन पे ही जाएगा ये, सेवन वन ज़ार सेवन, ये सिक्स आ गया, ये टू आ गया, सेवन एट ज़ार फिफ्टी सिक्स, माइनस करेंगे तो ट्वेल्व में से सिक्स गया सिक्स, और यहाँ पे फाइव से फाइव गया ज़ीरो। तो ये जो वैल्यू आती है, जो मेन वैल्यू आती है, इसे हम बीच में लिखते हैं 18 और रिमाइंडर को ऊपर लिखते हैं, और जिससे डिवाइड करते हैं वो चेंज होता ही नहीं है, तो ये सेवन यही रहेगा। और सारा क्वेश्चन जो, क्योंकि ये सेंटीमीटर में, यहाँ पे आपको जो चीज़ गिवन है ना वो आप ज़रूर लिखना। जैसे रेडियस है सिक्स सेंटीमीटर और इसमें थीटा है आपका सिक्सटी डिग्री, तो ये जो दो गिवन चीज़ें होती हैं ये क्वेश्चन शुरू करने से पहले आप कहीं भी अपना ज़रूर लिखें। सेंटीमीटर में तो सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आंसर। ये एरिया ऑफ सेक्टर होता है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन नंबर टू करते हैं। क्वेश्चन टू में है find the area of a quadrant of a circle whose circumference is 12 centimetre.
क्वाड्रेंट बता देता हूँ मैं क्या होता है। देखिए, कोई सर्कल होता है, उस सर्कल को जब कोई दो डायमीटर्स बिल्कुल इस तरह से इंटरसेक्ट करते हैं तो सर्कल चार बराबर हिस्सों में बढ़ जाता है, वन टू थ्री और ये फोर। ये क्वाड्रेंट होते हैं। क्वाड्रेंट आपने वहां पे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में भी पढ़ा होगा, one two three four. Quadrant की खासियत ये होती है कि यहाँ पे ये 90 डिग्री होता है। अब सर्कल के अंदर जो क्वाड्रेंट है ना, वो एक स्पेशल तरह का सेक्टर ही है, ये सेक्टर ही है, लेकिन क्योंकि यहाँ पे 90 डिग्री है और ये बराबर चार हिस्सों में बट गया, तो इसको हम स्पेशल एक नाम दे देते हैं क्वाड्रेंट। है बेसिकली एक सेक्टर, यहाँ पे फॉर्मूला जो लगेगा वो सेक्टर का ही लगेगा। अब इसमें 90 डिग्री हमें थीटा तो पता चल गया कि ये 90 डिग्री है, फॉर्मूला लगेगा, लेकिन रेडियस हमको पता नहीं है। रेडियस पता कैसे चलेगा? रेडियस पता चलेगा सरकमफ्रेंस से। हमें इस क्वेश्चन के अंदर सरकमफ्रेंस गिवन है, तो क्वेश्चन में दिया हुआ है सरकमफ्रेंस 22 सेंटीमीटर है। इस सरकमफ्रेंस की हेल्प से हम पहले रेडियस निकालेंगे। तो सरकमफ्रेंस होता है टू पाई आर, ये चीज़ 22 सेंटीमीटर दे रखी है। वैल्यू भरते हैं two into twenty two upon seven into R, ये 22 के बराबर है। हमें आर निकालना है तो आर को अकेला छोड़ देंगे, यहाँ 22 ही रहेगा। आर के पास जो ऊपर चीज़ें हैं वो तो आ जाएंगी नीचे, और जो नीचे है वो चली जाएगी ऊपर। यही तो रूल होता है इक्वेशन में, मल्टीप्लाई की चीज़ें डिवाइड में चली जाती हैं, डिवाइड की चीज़ें मल्टीप्लाई में चली जाती हैं। और 22 से 22 पूरा कट गया, तो आर यहाँ पे आ गया आपका सेवन बाय टू। तो इस क्वेश्चन में यही स्पेशल बात थी कि आपको जो आर है ना वो डायरेक्ट नहीं दिया हुआ था, सरकमफ्रेंस दिया हुआ था। सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला लगा के आप आर निकालेंगे, और ना ही इसके अंदर आपको थीटा दिया हुआ था, मतलब दोनों चीजें आपसे छुपाई हुई थी, जिसमें से नाम दे दिया क्वाड्रेंट। तो क्वाड्रेंट आप समझना है, अपना लॉजिक लगाना है कि क्वाड्रेंट 90 डिग्री का होता है। दूसरा, आर निकालने के लिए आपको अपना लॉजिक लगाना है कि सरकमफ्रेंस दे रखा है तो सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला लगा के आप आर निकाल लेंगे। तो दोनों चीजें आपने खुद निकालनी है। अब बस आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लिखना है। तो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट, अब क्वाड्रेंट जो होता है ना, ये सर्कल का वन फोर्थ पार्ट होता है। वन फोर्थ भी ये क्यों होता है? क्योंकि 90 अपॉन जब हम 360 करते हैं तो वो वन फोर्थ ही तो हो जाता है। तो हम डायरेक्ट वन फोर्थ भी लिख सकते हैं, ये अपने 90 को यूज करके लिखेंगे तो और भी अच्छी बात है। तो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट हो जाएगा, पहले फॉर्मूला लिखते हैं, theta upon 360 pi R square. एक क्वेश्चन में एक फॉर्मूला आप जरूर लिखें। ये एरिया ऑफ सेक्टर का फॉर्मूला है और क्वाड्रेंट भी एक सेक्टर ही होता है। यहाँ पे थीटा है 90 और ये 360, पाई 22 अपॉन सेवन, रेडियस इस क्वेश्चन के अंदर ये निकाला आपने सेवन अपॉन टू।
बस इसे सॉल्व करते ही आपका आंसर। सॉल्व करते हैं। नाइन्टी थ्री सिक्सटी कट गया, नाइन्टी वन ज़ार, नाइन्टी फोर ज़ार। यहाँ पे सेवन सेवन से मुझे कटता हुआ दिखाई दे रहा है, सेवन वन ज़ार, ये सेवन वन ज़ार। ये फोर और ट्वेंटी टू आपस में कट रहे हैं, टू पे कट रहा है। फोर को टू से डिवाइड करूंगा तो टू आएगा, इसे करूंगा तो ये इलेवन आ जाएगा। अब ऊपर तो बच गया इलेवन और सेवन और नीचे टू, टू और टू, तो कुछ कट नहीं रहा आपस में। अब कट नहीं रहा तो सिंपल इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं। इलेवन सेवन ज़ार सेवेंटी सेवन और नीचे टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, ये आ गया सेवेंटी सेवन बाई एट आ गया। अब क्योंकि ऊपर बड़ा नंबर आ रहा है तो आप इसे डिवाइड करके मिक्स फ्रैक्शन में ज़रूर लिखें। तो सेवेंटी सेवन को डिवाइड कर लेते हैं एट से, एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू, ये आ गया फाइव। तो ये पूरा पूरा आएगा, नाइन तो हो गए आपके होल और फाइव आ गया रिमाइंडर और एट इसमें था ही। क्वेश्चन है सेंटीमीटर में, सारा सेंटीमीटर में है क्वेश्चन, तो ये सेंटीमीटर स्क्वायर, ये आपका एरिया ऑफ क्वाड्रेंट आ गया। चलिए इसके बाद करते हैं question number three. Question three important question है, इस तरह का क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा आता है एग्जाम में, ये घड़ी से रिलेटेड क्वेश्चन है। The length of the minute hand of a clock is 14 centimetre. कोई घड़ी है और उसकी जो मिनट हैंड है ना, ये मिनट हैंड है और ये 14 सेंटीमीटर इसकी लेंथ है। Find the area swept by the minute hand in 5 minutes. तो 5 मिनट के अंदर ये कितना एरिया स्वेप्ट कर देगी। स्वेप्ट का मतलब ऐसे, स्वेप्ट मतलब सकेरना होता है, बुहारना। यहाँ पे आप इसका मतलब ये समझेंगे कि ये कितने एरिया को ऐसे कवर कर देगी। अब मान लिया जो ये सुई है ये 12 के ऊपर है, तो 5 मिनट में ये 12 से 1 पे आ गई। ये कहीं भी आ सकती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका लॉजिक जो है इसके अंदर उसको आपको प्रॉपर यूज करना है कि कितने मिनट में कितने डिग्री होते हैं, वो आपको जानकारी होनी चाहिए। बस इतना समझिए पहले कि ये आपकी मिनट हैंड है, ये यहाँ से यहाँ तक 5 मिनट में गई तो इसने एक बना दिया सेक्टर। तो फॉर्मूला तो इसमें लगेगा सेक्टर का ही। अब सेक्टर में रेडियस तो इसमें आपको पता है 14 सेंटीमीटर है, लेकिन थीटा कितना होगा? थीटा के लिए आप इसमें लगाएंगे अपनी नॉलेज। नॉलेज क्या है कि देखिए पूरी जो घड़ी होती है ये एक सर्कल होता है और पूरा जो सर्कल होता है ये होता है 360 डिग्री का। अब 360 डिग्री पूरे होते हैं और इसके अंदर मिनट होते हैं 60, तो अगर इसे हम 60 से डिवाइड कर देंगे ना तो एक मिनट का थीटा आ जाएगा।
कि एक मिनट में मतलब सुई कितना चलती है। लेकिन हमें निकालना है पाँच मिनट का थीटा तो इसको पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे। सिंपल। तो इस क्वेश्चन में जो हमारा थीटा बन जाएगा, वो ये बनेगा। पूरी घड़ी है 360 डिग्री की। घड़ी के अंदर होते हैं 60 मिनट्स तो डिवाइड करके एक मिनट का थीटा पता चलेगा। हमें पाँच मिनट का पता चलाना है कि पाँच मिनट में जब ये सेक्टर बनेगा, जैसे पाँच मिनट में यहाँ से सुई यहाँ तक गई तो सेक्टर बनाना तो पाँच मिनट में कितने डिग्री अंदर बन जाएगा। इसलिए पाँच से मल्टीप्लाई किया। करते हैं इसको सॉल्व, सिक्सटी वन ज़ार, सिक्सटी सिक्स ज़ार, सिक्स फाइव ज़ार थर्टी। तो इस क्वेश्चन के लिए जो थीटा बनेगा वो बनेगा आपका थर्टी डिग्री। और रेडियस तो दे रखा है इसके अंदर फोर्टीन सेंटीमीटर की लेंथ है उस सुई की। बस आपको एरिया निकालना है। तो area swept by minute hand, जैसा क्वेश्चन में लैंग्वेज लिखी हो आप अपने आंसर में भी उसी तरह की लिखें, area swept by minute hand. पहले फॉर्मूला लिख दे theta upon three hundred sixty pi r square, क्योंकि जो भी ये एरिया है ये एक सेक्टर ही है, तो सेक्टर का फॉर्मूला लिख दें। अब इसमें वैल्यूज पुट कर दें। थीटा बना आपका थर्टी डिग्री, नीचे 360 लेना है, ये भी थीटा ही होता है, और पाई की जगह लेंगे ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, और रेडियस है आपका 14 सेंटीमीटर दो बार, 14 इंटू फोर्टीन। सॉल्व करते हैं हम इसे। ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया और थ्री वन ज़ार और थ्री ट्वेल्व ज़ार। यहाँ पे इस ट्वेल्व को ले लेते हैं पहले, ट्वेल्व इस ट्वेंटी टू से कट रहा है, टू से काटता हूँ मैं अगर इसे, तो टू पे कट के ये सिक्स आ गया, ये टू पे कट के इलेवन आ गया, बस अब कटना बंद हो गया। ये सेवन फोर्टीन को ले लेता हूँ, सेवन वन पे कट गया, सेवन टू पे कट गया। अब इस सिक्स को ले लेता हूँ मैं यहाँ, ये टू से कट रहा है, तो टू वन ज़ार और टू थ्री ज़ार। अब नीचे तो सिर्फ थ्री बच गया और ऊपर बच गया इलेवन और फोर्टीन, और फोर्टीन को जब इलेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा आपका one hundred fifty four, one hundred fifty four, और नीचे सिर्फ थ्री बच गया और कहीं कुछ नहीं बच रहा, थ्री। तो आंसर है ये, लेकिन इसको आपको मिक्स फ्रैक्शन में दिखाना पड़ेगा क्योंकि ऊपर बड़ा नंबर है। तो 154 को डिवाइड कर लेते हैं थ्री से, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन, ये फोर आया ऊपर से, थ्री वन ज़ार थ्री, माइनस किया वन, तो फिफ्टी वन तो होल पूरा फिफ्टी वन आया और ये कुछ फ्रैक्शन में आ गया। रिमाइंडर को ऊपर लिखते हैं, जिससे डिवाइड करते हैं वो अपनी जगह चेंज नहीं करता, वो नीचे रहता है। और क्वेश्चन की यूनिट सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर।
ये क्वेश्चन है, ये घड़ी वाला क्वेश्चन है, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें सारी जो मेहनत होती है ना वो आपकी थीटा को निकालने में ही लगती है। तो ये बात आप अपने ध्यान में बिठा लें कि घड़ी के अंदर टोटल जो थीटा होते हैं वो 360 होते हैं, टोटल मिनट होते हैं 60। बस इसको डिवाइड करते ही एक मिनट का थीटा पता चल जाता है। अब आपको जितने मिनट का चलाना है उतने से मल्टीप्लाई कर दीजिए 5। यहाँ तो 5 था तो ये आ गया। हो सकता है एग्जाम में ये 15 आ जाए, 15 मिनट में कितना एरिया स्वेप्ट करेगी, तो आपको यहाँ 15 से मल्टीप्लाई करना है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।